नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि किस तरह से कंज्यूमर के मन में अपने ब्रांड, अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विस को लेकर जगह बनाई जाए ताकि वो आपका प्रोडक्ट आपकी कीमत पर खरीदने के लिए तैयार हो। तो ज़रूरत है सबसे पहले समझने की कि कंज्यूमर का बिहेवियर किस तरह का होता है, किस किस तरह के कंज्यूमर मार्केट में पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कंज्यूमर बिहेवियर की, और तीन ही तरह का बिहेवियर कंज्यूमर का होता है। सबसे पहला होता है प्राइस कॉन्शियस। कई बार आपका ग्राहक ना, कड़ा शब्द है लेकिन सही शब्द है कि आपका ग्राहक इतना लीचड़ होता है कि जो केवल फोकस करता है प्राइस पर। तो प्राइस कॉन्शियस जो कंज्यूमर है ना, उसको ब्रांड से लेना देना नहीं है, उसको क्वालिटी से लेना देना नहीं है, उसको आफ्टर सेल सर्विस से लेना देना नहीं है। वो तो केवल ये देखता है कि कहाँ से मुझे कम से कम प्राइस में वो प्रोडक्ट मिल जाए, बेशक उसकी क्वालिटी कितनी घटिया क्यों ना हो। लेकिन दूसरा जो कंज्यूमर होता है ना मार्केट में, उसका बिहेवियर होता है वो होता है क्वालिटी कॉन्शियस। कई बार आपने देखा होगा कि ऐसे कस्टमर आपके पास आते हैं जो केवल आपकी चीज़ प्राइस की वजह से रिजेक्ट नहीं करते, इस वजह से रिजेक्ट करते हैं कि आपकी क्वालिटी बेटर नहीं है। इसका मतलब वो अपने मुंह से एक बात कहते हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि प्राइस क्या है, मुझे तो बढ़िया क्वालिटी चाहिए, और कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ब्रांड क्या है, मुझे तो बढ़िया क्वालिटी चाहिए। तो कुछ लोग क्वालिटी कॉन्शियस कस्टमर्स होते हैं और कुछ लोग जो होते हैं ना वो होते हैं ब्रांड कॉन्शियस। ये तीन ही तरह की कैटेगरी होती है। और जो ब्रांड कॉन्शियस लोग होते हैं ना, वो कई बार क्वालिटी से भी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, कई बार प्राइस को चेक भी नहीं करते हैं, लेकिन वो पर्टिकुलर ब्रांड को ही पसंद करते हैं। आज बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल मैं आपको बताने वाला हूं जो आपके माइंडसेट को ना बदल के रख देगी। कई बार एक ही जैसे प्रोडक्ट एक ही तरह की क्लास में अलग अलग प्राइस पर बिकते हैं। ये बात सीखना और समझना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है कि अगर आप अपने बिजनेस में मार्केट में एक अच्छी जगह बनाना चाहते हैं ना, तो आपको ये सारी की सारी स्ट्रेटेजी पता होनी चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले आपने देखा होगा स्टिंग नाम की एक एनर्जी ड्रिंक आती है और एक एनर्जी ड्रिंक आती है रेड बुल। दोनों में क्या सिमिलरिटी है कि दोनों ही एनर्जी ड्रिंक हैं। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो स्टिंग जो आती है वो लगभग 20 रुपी 25 रुपी की आती है, और यही बात अगर मैं रेड बुल की करता हूं तो इसका जो प्राइस है 120, 125, 130 और 105, 105 रुपये से लेकर 125 रुपये तक अलग अलग मार्केट में अलग अलग रेट पर बिकती है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इन दोनों में डिफरेंस है कि इनकी जो टारगेटेड ऑडियंस है ना दोनों ब्रांड की, वो कौन सी है। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर ये एक मास प्रोडक्शन को लेकर फोकस करते हुए एनर्जी ड्रिंक के रूप में अपने आप को दिखाता है कि अगर आपको एनर्जी चाहिए तो आप इसे पीजिए। लेकिन जब हम रेड बुल की बात करते हैं ना, तो रेड बुल की जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो हमेशा एडवेंचर को दिखाता है, वो हमेशा डेयरिंग को दिखाता है, वो हमेशा पावर को दिखाता है, वो हमेशा ऐसी एनर्जी दिखाता है जैसा कभी किसी ने नहीं किया। आपने देखा कि एक पर्सन ने माउंटेन से छलांग लगाई फ्लाइंग गैजेट पहनकर और वो चलते एरोप्लेन में बैठ गया और वहाँ पर रेड बुल का स्पॉन्सर पार्टनर था। मतलब रेड बुल ऐसे प्रोग्राम को स्पॉन्सर करता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा डेयरिंग लगती है। तो जब भी कोई उस एनर्जी ड्रिंक को पीता है ना, तो उसको ऐसा महसूस होता है कि मैं तो एक सुपर पावर अपनी बॉडी के अंदर डाल रहा हूँ, मतलब मुझे एक ऐसी एक्स्ट्रा एनर्जी मिलने वाली है जो और किसी एनर्जी ड्रिंक से नहीं मिल सकती। यही कारण है कि इसका जो प्राइस है वो 20 रुपी और इसका जो प्राइस है वो 120 रुपी है। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि आपका कंज्यूमर किस चीज़ से इंस्पायर होता है, कौन सी चीज़ उसके मन में ऐसी एनर्जी भर देती है कि वो आपका प्रोडक्ट लेने के लिए तैयार हो जाए। कुछ एग्जाम्पल मैं आपको और बताता हूँ। जैसे आपने देखा कि जो क्लोथिंग है, क्लोथिंग ब्रांड्स में बहुत सारे ब्रांड हैं, लेकिन कई बार आपको ना अंदाज़ा ही नहीं होता कि एक ही कंपनी के दोनों ब्रांड है, एक ही तरह के प्रोडक्ट हैं, केवल ब्रांड एंडोर्समेंट अलग है। मतलब ब्रांड की जो इक्विटी है, ब्रांड की जो पोजीशनिंग है मार्केट में बिल्कुल डिफरेंट है। अगर मैं रेमंड्स की बात करूं, सभी को पता है रेमंड एक इंडियन ब्रांड है और एक high quality fabric, high quality कपड़े में डील करता है। लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि जो पीटर इंग्लैंड है ये भी एक इंडियन ब्रांड है। यहाँ पर क्या है, पोजीशनिंग। रेमंड्स ने अपने आप को as a Indian brand market में पोजीशन पर लेकर आया है। और यही बात अगर पीटर इंग्लैंड की करूं तो एक हाई क्लास कम्युनिटी को टारगेट करने के लिए उन्होंने इस तरह से अपने लोगों को, उस तरह से अपनी एडवर्टीजमेंट को डिज़ाइन किया है कि आपको ऐसा फील होता है कि आप एक इंटरनेशनल ब्रांड खरीद रहे हैं, लेकिन दोनों के ही बनाए हुए प्रोडक्ट एक ही कंपनी के ब्रांड हैं। तो यहाँ पर बड़ा डिफरेंस रहता है प्राइस का। इसके अलावा आपने देखा कि कई बार ऐसा होता है एक ही समय पर एक ही स्थान से एक साथ जाने वाले पैसेंजर भी जो एक निश्चित गंतव्य स्थान पर एक निश्चित समय पर एक साथ पहुंचेंगे, उसके बावजूद भी उनकी जो क्लास है उनका डिफरेंशिएशन होता है। आपने देखा है कि बहुत सारे लोग मासेस की तरह फ्लाइट्स में ठुस ठुस के जाते हैं और वहाँ पर क्या होता है, that is economy class और second that is business class. तो यहाँ पर डिफरेंस क्या है, एक ही स्थान पर आपको मासेस भी मिलेंगे, एक ही स्थान पर आपको क्लासेस भी मिलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग चेंज हो जाता है। स्टैंडर्ड चेंज होने की वजह से वहाँ फीचर्स भी चेंज हो जाते हैं। सेम फ्लाइट में इकोनॉमी क्लास भी होती है और सेम फ्लाइट में बिजनेस क्लास भी होती है। तो यहाँ पर सर्विसेज का भी बहुत बड़ा डिफरेंशिएशन पाया जाता है। इसके अलावा अगर हम इकोनॉमी क्लास में बात करें ना, इसमें भी कुछ सुपीरियर सीट्स होती हैं, जैसे जिसमें एक्स्ट्रा लेग स्पेस आपको मिल जाता है। तो यहाँ भी एक थोड़ा सा प्रायोरिटी का ऑप्शन होता है। कहते हैं ना कि अगर मिडिल फैमिली की बात करूँ ना, तो मिडिल फैमिली भी तीन तरह की, एक नॉर्मल मिडिल फैमिली, एक एवरेज मिडिल फैमिली, एक अपर मिडिल फैमिली, आप कह सकते हैं साथ में एक लोअर मिडिल फैमिली। तो ठीक इस तरह से इकोनॉमी क्लास में भी डिफरेंशिएशन हो जाता है। तो यहाँ ये समझना ज़रूरी है कि आपका ग्राहक किस तरह का माइंडसेट रखता है। अगर मैं और बहुत सारे ब्रांड्स की बात करूँ, जैसे इंडियन ब्रांड्स में हमारे आ गए बाटा, लखानी, रिलैक्सो, ये जाने जाते हैं अपनी क्वालिटी के लिए, जाने जाते हैं अपनी मजबूती के लिए, जाने जाते हैं अपने मतलब एक प्राइस स्लैब के लिए कि एक जस्टिफाइड प्राइस के साथ आपको एक क्वालिटी प्रोडक्ट मिल रहा है। और बाटा के शूज़ तो अगर आपने बचपन में कभी स्कूल में पहने होंगे तो पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ आपने भी बाटा के शू पहने होंगे। एक्शन का स्कूल टाइम, बाटा के शूज़, इसके अलावा रिलैक्सो के शूज़, ये सब ब्रांड कॉन्शियस तो हैं, साथ में ये इंडियन ब्रांड होने के साथ साथ प्राइस कॉन्शियस भी हैं। इन प्रोडक्ट्स को खरीदने वाला व्यक्ति प्राइस को भी बहुत ज़्यादा फोकस करता है। लेकिन कुछ ब्रांड्स ऐसे हैं जिन्होंने ब्रांड की इक्विटी इस तरह से बनाई है मार्केट पे, अपनी पोजीशनिंग इस तरह से बनाई है कि वो ठीक उस तरह से शूज़ में, टी शर्ट्स में इन्होंने अपने आप को एक ब्रांड के रूप में रिप्रेजेंट किया है। जैसे प्यूमा, एडिडास और नाइकी। आपको पता होना चाहिए प्यूमा और एडिडास दोनों एक ही कंपनी के ब्रांड हैं, लेकिन एक ही कंपनी के ब्रांड होने के बाद भी ना उन्होंने मार्केट में इतना कंपटीशन शो किया है, एक दूसरे को अपना अपोजिट शो किया है, ताकि जो लोग एडिडास को पसंद नहीं करते वो प्यूमा को पसंद करते हैं, या जो प्यूमा को पसंद नहीं करते वो एडिडास को पसंद करते हैं। मतलब एक दूसरे का कॉम्पिटिटिव ब्रांड मार्केट में बनकर तैयार हुआ है। अब हम बात करते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कॉमन फैक्टर पर आती हैं। बहुत सारी कॉमन चीज़ें हैं, जैसे हम में से हर व्यक्ति ज़्यादातर चाय पीता है, तो चाय पीने के तरीके क्या हैं? आप घर में चाय बनवाते हैं, वो तो आपकी फैमिली का पार्ट हो गया, फ्री ऑफ कॉस्ट हो गया आपके लिए, मतलब फैमिली पार्ट हो गया। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ ना चाय की, आप चाय की टपरी, चाय के ठेले पर अगर चाय पीते हैं ना, तो जिस क्वालिटी और टेस्ट की चाय ये बनाता है वैसी ही चाय आपको चाय उसमें मिलती है। लेकिन यहाँ पर जो है ना वो ब्रांड पोजिशनिंग की बात है, सिस्टम ओरिएंटेशन की बात है, कंपनी के फॉर्मेशन की बात है, सही तरीके से काम करने के तरीके की बात है, अपने बिजनेस में बिजनेस के सिस्टम को डेवलप करने की बात है। ये जो ट्रेडिशनल टी सेलर है ये आराम से अपनी दुकान पर सारी चीज़ें बेचता है, सब काम करता है, लेकिन यहाँ पर कोई एसओपी नहीं बनी है, कोई सिस्टम डेवलप नहीं हुआ, यहाँ कोई प्रोसेस डेवलप नहीं हुआ, यहाँ ऑटो पायलट मोड नहीं है। यही चाय बना रहा है, यही चाय बेच रहा है, यही पैसे ले रहा है, यही साफ सफाई कर रहा है, इसका ये मेथड रहता है। लेकिन बहुत सारे लोगों ने इसी काम को, मतलब टी के काम को, चाय के काम को भी एक सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप किया है। जैसे MBAchaiwala.com आपने आजकल देखा होगा बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है, बहुत ज़्यादा वीडियोस भी इसकी आ रही हैं। क्यों? क्योंकि इसने एक यूनिक काम किया, यूनिक तरीके से काम किया। मतलब वही बात जो चाय की करते हैं वही काम चायोस कर रहा है, कैफ़े कॉफ़ी डे कर रहा है, बरिस्ता कर रहा है, है ना, स्टारबक्स कर रहा है। तो ये सारे ब्रांड भी वही काम कर रहे हैं जो एक छोटा चाय वाला कर रहा है। डिफरेंस क्या है उनके काम करने के तरीके में। जैसे ही आप अपने काम करने के तरीके को परिवर्तित करते हैं, अपने बिजनेस का एक system, standard, quality and parameter बनाते हैं और बिजनेस का प्रपोजल डेवलप करके लोगों तक जाते हैं, तो इन्वेस्टर्स आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, जिससे आपकी ब्रांड की इक्विटी तेजी से आगे बढ़ जाती है। तो ये तरीका है अपने बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से डिज़ाइन करने का। इसके अलावा अगर मैं व्हीकल्स की बात करूं तो बहुत सारी कंपनी, बहुत सारे लोग जो गाड़ियां खरीदते हैं, कोई मारुति को खरीदना पसंद करता है, कोई टाटा, कोई होंडा। लेकिन अगर मैं आपसे एक बात कहता हूं, मान लीजिए आपका 70 लाख रुपए का बजट है आप चाहते हैं 60-70 लाख रुपए की गाड़ी मुझे खरीदनी है, तो पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ मारुति की 70 लाख की गाड़ी आप नहीं खरीदेंगे। टाटा की हो सकता है खरीद भी लें, लेकिन होंडा की, टाटा की ये गाड़ी 70-80 लाख का इसका बजट होता है ना, वो खरीदता है। जैगवार, ऑडी, मर्सिडीज़, BMW और इनसे ऊपर भी बहुत सारी क्लासेस हैं, जैसे बेंटले है ना, रॉल्स रॉयस। तो ये क्लास बेस्ड सेगमेंट है कि हर व्यक्ति एक क्लास को डिफाइन करता है, हर व्यक्ति का एक स्टैंडर्ड होता है जिस क्लास में वो आता है, उसी के हिसाब से वो अपने प्रोडक्ट का सिलेक्शन करता है। फाइन। अगर किसी व्यक्ति की इनकम बहुत कम है ना और मेंटली और फाइनेंशियली साउंड नहीं है वो, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ जब वो 5 स्टार होटल में जाता है ना, उसके पैर कांपते हैं, उसे डर लगता है, लेकिन इससे ज़्यादा पैसे वो एक छोटे रेस्टोरेंट में बैठकर खर्च कर लेता है। 1000, 1200, 2000 रुपये खर्च कर कर वो डिनर कर लेता है। लेकिन अगर उसको चाय पीने के लिए 5 स्टार होटल जाना पड़े ना, तो उसको घबराहट महसूस होती है। क्यों होती है? क्योंकि उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग उस तरह का नहीं है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप कंज्यूमर के मन को समझ जाए ना, तो आप आसानी से अपने ब्रांड की पोजिशनिंग उसके माइंडसेट के हिसाब से कर सकते हैं। एक और बात मैं आपको कहता हूँ, मान लीजिए आप एक मूवी देखने जा रहे हैं, तो मूवी आप लोकल थिएटर पर, मूवी हॉल पर आप देख सकते हैं, जैसे सम्राट है, शीला है, लक्ष्मी है, ऐसे बहुत सारे फिल्म हैं, फिल्म टाकीज़ हैं जहाँ पर आप मूवी देख सकते हैं। लेकिन इसी में एक स्टैंडर्ड है जिसको हम राजकमल या कमल मंदिर, जो आपने जयपुर में देखा होगा, तो वहाँ पर दिखाने का तरीका भी सेम है, लेकिन जो स्टैंडर्ड ऑफ प्रेजेंटेशन है वो बदल जाता है। लेकिन यही बात अगर मैं सिनेपोलिस जैसे बहुत सारे सिनेमा हॉल हैं उनकी मैं बात करूं जिन्होंने मल्टीप्लेक्स बनाया हुआ है या PVR cinemas बने हुए हैं, सेम मूवी का एक्सपीरियंस भी आपको अलग अलग तरीके से होता है। वहाँ की एयर कंडीशनिंग अलग है, वहाँ का एटमॉस्फेयर अलग है, वहाँ का सिटिंग अरेंजमेंट अलग है, वहाँ पर जो मूवी दिखा रहे हैं उसके लिए जो पर्दा इस्तेमाल कर रहे हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है, वहाँ पर जो साउंड सिस्टम है वो बहुत डिफरेंट है, साउंड प्रूफिंग बहुत बढ़िया है, कूलिंग बहुत बढ़िया है, वेंटिलेशन बहुत अच्छा है, एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा है, वहाँ पर शॉपिंग करने के लिए प्रॉपर जो काउंटर्स बने हैं बहुत ब्यूटीफुल मॉडर्न ट्रेड से बने हुए हैं। तो सेम चीज़ को एक्सपीरियंस करने के लिए भी कंज्यूमर अलग अलग प्राइस देने के लिए तैयार रहता है। दिल्ली, यूपी, हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, बिहार, उत्तराखंड, बहुत सारी जगह पर ऐसे ट्रेडिशनल सिनेमा हॉल बने हुए हैं और वहाँ पर टिकट 30 रुपये से लेकर 30, 40 और 50 रुपये, मतलब बालकनी की बात करूँ तो 50 रुपये की बालकनी टिकट मिलती है, जिसके पीछे लड़ाई हो जाती है। सिर्फ 10 रुपये के डिफरेंस में वहाँ पर लोग लड़ने मरने को तैयार हो जाते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ मल्टीप्लेक्स की, तो जहाँ फर्स्ट रो और लास्ट रो की जो टिकट साइज़ है, टिकट कॉस्ट है, वो बिल्कुल सेम है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर इस तरह का एक्सपीरियंस लोगों ने लिया कि वहाँ पर सेम आपको आउटपुट मिलने वाला है, क्योंकि क्वालिटी बेस्ड प्रोडक्ट किस तरीके से आप एक ही तरह की सर्विसेज के लिए देते हैं, यह आपके ऊपर निर्भर करता है। इसके अलावा आप लोगों ने देखा कि बहुत सारे लोग अपने बिजनेस में, अपने काम में बहुत सारा फर्नीचर बनवाते हैं, कैबिनेट्स बनवाते हैं, स्टोरेज कैबिनेट बनवाते हैं, मॉड्यूलर किचन बनवाते हैं, वार्डरोब्स हैं, बाथरूम वैनिटीज़ है, बहुत सारी चीज़ कारपेंटर बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग कराते हैं, कारपेंटर बेस्ड डिज़ाइनिंग कराते हैं। अब कारपेंटर अगर किसी चीज़ को बनाता है तो वो मशीनरीज उसके पास नहीं होती, वो ऑटोमेटेड टूल्स उसके पास नहीं होते, वो फिनिशेज उसके पास नहीं होते। देखे ना, कारपेंटर कभी लैमिनेट करता है तो क्या करता है, अपने हाथ से ही पट्टी से सारा फेविकॉल या एडेसिव लगा देता है, उसके बाद पेस्ट कर देता है, उसके बाद आपके घर का सामान ही उसके ऊपर रख देता है। मतलब वहाँ पर जो फिनिशेज है वो नहीं आने वाले हैं। लेकिन जब वही काम हम ब्रांड के साथ एक सीएनसी मशीन से करते हैं, एक क्वालिटी इक्विपमेंट्स के साथ करते हैं, सिस्टमेटिक डिज़ाइनिंग के साथ करते हैं, अलाइनमेंट के साथ करते हैं, तो उसकी जो क्वालिटी आती है बिल्कुल डिफरेंट आती है। तो यही बात एक लोकल कारपेंटर में जो वो प्रोडक्ट बना रहा है उसकी क्वालिटी में, और वही चीज़ जो मेटास लाइफस्टाइल का brand stainless steel modular kitchen, bathroom vanity और वार्डरोब्स बना रहा है, दोनों के बनाने के तरीके में, स्टैंडर्ड में, क्वालिटी में, फिनिशेज में बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएशन होता है। इसीलिए जो लोग कॉस्ट कॉन्शियस होते हैं वो कारपेंटर से काम कराते हैं, जो लोग क्वालिटी एंड ब्रांड कॉन्शियस होते हैं वो हमेशा ब्रांड से ही चीज़ों को खरीदते हैं। देखिए यहाँ पर बहुत सारे मैं आपको ऑप्शन दिखा सकता हूँ, ये सब सीएनसी मशीनरी मेड प्रोडक्ट हैं, हाई क्वालिटी प्रोडक्ट हम डिज़ाइन करते हैं। अगर आप इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी से जुड़ना चाहते हैं तो आप आसानी से मेटास ओवरसीज लिमिटेड के ब्रांड मेटास लाइफस्टाइल के बिजनेस एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं। अब ये बिजनेस एसोसिएट पार्टनर क्या होते हैं? पूरे इंडिया में नहीं, पूरे विश्व में हर जगह घर, मकान, कोठी, बंगलो, फार्म हाउस बन रहे हैं या उनका रिनोवेशन हो रहा है। तो जहां भी नया मकान बन रहा है, उसका रिनोवेशन हो रहा है, तो वहां kitchen, vanity, wardrobe, storage cabinets की ज़रूरत पड़ती रहती है। या तो वो लोग कारपेंटर से बनाएंगे अगर वो प्राइस कॉन्शियस हैं, और अगर वो क्वालिटी एंड ब्रांड कॉन्शियस हैं तो वो लोग हाई क्वालिटी प्रोडक्ट एक ब्रांड से ही खरीदना पसंद करेंगे जहां पर सारा का सारा काम ऑटोमेटेड मशीनरी से होता है। अगर आप इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी से जुड़ना चाहते हैं तो आप बिना किसी कॉस्ट के, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के हमारे साथ एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं। और एसोसिएट पार्टनर बनने के लिए आपको करना क्या है, मैं यहाँ पर आपको बोर्ड पर नंबर बता रहा हूँ और वो नंबर है 9210037773। इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है, आपका नाम, आपकी सिटी, आपकी क्वालिफिकेशन, ऑटोमेटिकली आपको रिप्लाई आ जाएगा। उसको फॉलो करना है और रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है, कंपनी के कैटलॉग, ब्रोशर, इमेजेस डाउनलोड करने हैं और मेटास ओवरसीज लिमिटेड के ब्रांड मेटास लाइफस्टाइल के साथ मिलकर एसोसिएट पार्टनर बन के अच्छी इनकम आप कमा सकते हैं। जनरली हमारे एसोसिएट्स 30-40 हज़ार रुपये से लेकर 4-5 लाख रुपए तक पर मंथ कमा लेते हैं। तो ये एक ब्रांड है। जब आप ब्रांड कॉन्शियस क्लाइंट्स के साथ काम करेंगे, जब आप क्वालिटी कॉन्शियस क्लाइंट के साथ काम करेंगे ना, तो आपको मजा आने वाला है। सारी इन्फॉर्मेशन व्हाट्सएप के माध्यम से आपको आएगी। रिक्वेस्ट है इस नंबर पर कॉल ना करें, केवल व्हाट्सएप करें। यदि आपके पास इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सुझाव या आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr.amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।